हेलो गाइस, स्वागत है आपका मेरे चैनल Knowledge Gain पे। तो आज हम इस वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं कि new regime के अंदर जो डिडक्शन या जो हिडन बेनिफिट्स हैं और जो आपको गवर्नमेंट ने इस बार फाइनेंशियल ईयर तेईस चौबीस ऑनवर्ड्स प्रोवाइड करे थे। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होगी, ज़्यादा लंबी भी नहीं है, आपको पेशेंस के साथ देखना है। और वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मेरे चैनल पर बहुत ही यूजफुल videos आती रहती हैं जो कि आपके लिए बेनिफिशियल हो सकती हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मैं आपके साथ कुछ hidden deduction, exemption and allowances new regime के डिस्कस कर रही हूँ। जैसे कि आप सभी को पता है अभी न्यू एंड ओल्ड हमारे पास दो रिजीम है। पहले तो आपको पता होना चाहिए कि इनकी स्लैब में भी डिफरेंस है। new regime में तीन लाख तक की एग्जम्पशन लिमिट है और तीन लाख तक कोई भी टैक्स नहीं है। और तीन से छह लाख पर जो टैक्स रेट है वो है फाइव परसेंट। इसमें तो new regime के अंदर आपका स्लैब रेट परसेंटेज जो है वो भी कम है। छह से नौ लाख पर हमारा दस परसेंट है, बारह से पंद्रह लाख पर बीस परसेंट है और पंद्रह लाख से अबव होते ही सीधे थर्टी परसेंट का टैक्स रेट लगता है। तो इसमें क्या है, एग्जम्पशन लिमिट भी ज्यादा है और टैक्स का ब्रैकेट भी कम है। तो दो चीजें आपने जान ली है। अब मैं आपसे ओल्ड रिजीम के बारे में डिस्कस करती हूँ। तो अब हम जानते हैं ओल्ड रिजीम का टैक्स रेट। तो ढाई लाख तक की इनकम पर कोई भी टैक्स नहीं लगता और ढाई से पांच लाख तक की इनकम पर फाइव परसेंट का टैक्स रेट है। पाँच से दस लाख पे सीधे ट्वेंटी परसेंट का टैक्स है और टेन से अबव होते ही थर्टी परसेंट का टैक्स रेट है। ओल्ड रिजीम के अंदर ये स्लैब रेट है सिक्सटी इयर्स तक की एज के लिए और Senior Citizen के लिए तीन लाख तक की इनकम एग्जाम्प्ट है और सुपर Senior Citizen के लिए फाइव लाख तक की इनकम एग्जाम्प्ट है, जबकि new regime के अंदर ऐसा कोई भी बाइफर्केशन नहीं किया गया है। और ये जो स्लैब रेट है ये दोनों एप्लीकेबल है, दोनों ही new and old, individual H U F, A O P, B O I and A G P. New regime सिर्फ इन दो कैटेगरी के लिए आया था और अब ये सभी के लिए एप्लीकेबल कर दिया गया है। ठीक है, तो आपने दो चीजें जान ली है, दो डिफरेंशिएशन जान लिए हैं ओल्ड एंड new regime में। तो अब एक डिफरेंशिएशन और आता है हमारा रिबेट का, रिबेट अंडर सेक्शन 87 ए। तो आपने सुना होगा कि सात लाख तक की इनकम पर आजकल टैक्स नहीं लगता है, क्योंकि new regime के अंदर अंडर सेक्शन 87 ए के अंदर 25,000 तक की टैक्स पर रिबेट दे दी गई है और सात लाख पे new regime में 25,000 ही टैक्स बनता है। तो अगर आपने 25,000 में से 25,000 की रिबेट मिल जाती है तो आपका टैक्स हो जाता है जीरो। और जबकि ओल्ड रिजीम में ये लिमिट है फाइव लाख। इसमें क्या होता है, इसमें रिबेट मिलती है बारह हजार पाँच सौ की, तो इतना ही टैक्स बनता है पाँच लाख पे, और इतनी ही क्या होती है रिबेट मिल जाती है ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड, तो टैक्स हो जाता है आपका जीरो। तो ये है तीसरा बेनिफिट जो कि आपको new regime के अंदर मिलता है। गाइज new regime के अंदर सिर्फ new regime के अंदर ही आपको मार्जिनल रिलीफ दिया गया है और ये मार्जिनल रिलीफ के बारे में बहुत ही कम पर्सन को पता है। सात लाख तक की इनकम तो टैक्स फ्री है ही, पर सात लाख से मान लो, पर सात लाख से मान लो अगर आपकी इनकम सात लाख एक हजार हो जाती है तो एक हज़ार की वजह से आपकी इनकम पर पच्चीस हज़ार एक सौ रुपये का टैक्स बन रहा है। तो क्या आप देना चाहोगे? तो गवर्नमेंट ने आपको कहा है कि जितनी आपकी इनकम बढ़े उतना टैक्स दे दो, यानी इस केस में हज़ार रुपये ही आपको टैक्स देना पड़ेगा। तो गाइज यहाँ पर आपने सारे डिफरेंस समझ लिए न्यू रिजीम और ओल्ड रिजीम में। इसके अलावा अब हम कहते हैं कि न्यू रिजीम में कोई डिडक्शन या फिर एग्जम्पशन नहीं मिलती। अब हम जानते हैं ऐसे कौन से हिडन डिडक्शन है, एग्जम्पशन है, अलाउंसेज है जो न्यू रिजीम में भी मिलते हैं। और आपको मैं यहाँ पे वन बाय वन बता रही हूँ और ये जो स्क्रीन पर आप देख रहे हो इसको आप रीड भी कर सकते हो। तो फर्स्ट है स्टैंडर्ड डिडक्शन। सैलरी पर हमें स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलती है फिफ्टी थाउजेंड, तो अब न्यू रिजीम में भी अलाउड है और सैलरी और पेंशन दोनों पर मिलती है। और सेकंड है, ये बहुत ही कम पर्सन्स को पता है, अगर आपके इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी यानी आपने अपनी प्रॉपर्टी को रेंट पर दे रखा है, जिसे हम इनकम टैक्स की लैंग्वेज में लेट आउट बोलते हैं, और इसी प्रॉपर्टी पर आपने हाउसिंग लोन भी ले रखा है, तो इसके इंटरेस्ट की जो इंटरेस्ट ऑन बोरोड कैपिटल की जो इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी में जो कि सेक्शन 24 में डिडक्शन मिलती है वो न्यू रिजीम में भी अलाउड है, सिर्फ लेट आउट प्रॉपर्टी के लिए। और अगर आप खुद से प्रॉपर्टी में रहते हैं, हाउस लोन ले रखा है, तो उसमें भी डिडक्शन न्यू रिजीम में नहीं मिलती और ओल्ड रिजीम में ये सारी ही डिडक्शन अलाउड है। तो ये है हिडन डिडक्शन जो आपने शायद ही सुनी होगी। अब हम थर्ड की बात करते हैं, फैमिली पेंशन की डिडक्शन। अगर आपको फैमिली पेंशन मिलती है तो सेक्शन 57 इसकी डिडक्शन देता है और इसके अंदर 15,000 या one third of pension whichever is lower, तो वो नए रिजीम में भी अलाउ कर दी गई है। तो ये तो तीन होगी। अब हम बात करते हैं फोर्थ पॉइंट की। तो फोर्थ में है section 80 C C H Agniveer corpus fund में। अगर आपने अग्निवीर कॉर्पस फंड में कंट्रीब्यूशन करा है तो उसकी डिडक्शन नए रिजीम में भी मिलती है। और अगर आपके एम्प्लॉयर ने 80 सी सी डी टू के अंडर कंट्रीब्यूशन किया है पेंशन फंड में तो वो भी न्यू रिजीम में अलाउड है। तो ये तो मैंने आपको डिडक्शन बता दी और मैंने आपको अभी तक न्यू रिजीम के five deduction plus four slab rate के बारे में बता दिया है और ये हो गए टोटल नाइन बेनिफिट्स। इसके अलावा भी कुछ एग्जम्पशन और अलाउंसेस भी अलाउड है। डिसेबल पर्सन के जिनको की ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिलता है तो वो new regime and old regime दोनों में अवेलेबल है। इसी तरह से जो पर्सन्स ऑफिस टूर के लिए कंपनी के उनके जो एग्जम्पशन मिलती है, अलाउंसेस मिलती है और उनके जो एग्जम्पशंस है वो न्यू रिजीम में भी अलाउड है। और अगर कोई पर्सन वॉलंटरी रिटायरमेंट लेता है तो उस केस में जो लीव इन्वेस्टमेंट के जो एग्जम्पशन है वो न्यू रिजीम में भी अलाउड है। तो मेजरली मैंने 10 से 11 चीज़ें ऐसी बता दी है जो कि न्यू रिजीम में भी आपको ऑप्ट करने पर अवेलेबल है, तो बेनिफिट्स भी आप ले सकते हैं। न्यू रिजीम आपको टैक्स सेफ है। तो गाइज ये छोटी सी जानकारी थी जो कि मैं आपको देना चाहती थी न्यू रिजीम के बारे में, जो शायद ही आपको पता होगा। तो I hope guys आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा और आपको पता ही है अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही। Thank you guys, thank you so much.